नमस्कार दोस्तों, बहुत स्वागत है आपका Acchi tips यूट्यूब चैनल में। आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी दोनों आंखों का एक साथ फड़कना। दोस्तों आप इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक पूरा देखिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी प्राप्त हो सके। तो चलिए शुरू करते हैं। शुभ अशुभ घटनाएं होने से पहले संकेत देती हैं। ये संकेत कई तरह से मिलते हैं, जैसे अंगों का फड़कना, किसी खास चीज का दिखना, सपने आना आदि। ज्योतिष, शकुन शास्त्र आदि में इन संकेतों और उनके मतलबों के बारे में बताया गया है। इसमें आंख फड़कना भी शामिल है। हालांकि महिला पुरुषों के लिए अंगों के फड़कने के मतलब अलग-अलग होते हैं। सबसे ज्यादा फड़कने वाला अंग है आंख। अंगों के फड़कने की बात करें तो महिला हो या पुरुष, दोनों की सबसे ज्यादा आंख ही फड़कती है। लेकिन दोनों के लिए आंख फड़कने का मतलब अलग-अलग होता है। पुरुषों के लिए दाएं आंख का ऊपरी पलक का फड़कना प्रमोशन दिलाता है, साथ ही धन लाभ कराता है। वहीं नीचे की पलक का फड़कना अशुभ घटना होने का संकेत है। वहीं महिलाओं के मामले में दाएं आंख का फड़कना अशुभ होता है। महिलाओं की बाईं आंख फड़कना शुभ घटना के होने की पूर्व सूचना है। यदि महिला कामकाजी हो तो बाईं आंख का फड़कना उसे करियर में तरक्की मिलने का प्रबल संकेत हो सकता है। यदि पुरुषों की बाईं आंख फड़के तो उनका किसी से विवाद हो सकता है। यह मानहानि का भी इशारा देता है। दोनों आंख एक साथ फड़के तो यदि दोनों आंख एक साथ फड़के तो इसका मतलब होता है कि आपकी किसी पुराने बिछड़े हुए दोस्त से मुलाकात होने वाली है। यह संकेत महिला पुरुष दोनों के लिए एक जैसा होता है। वहीं पुरुष की बाईं आंख की ऊपरी पलक फड़के तो परिवार में पुत्र के आगमन का संकेत होता है। वहीं दाईं आंख का पीछे की ओर फड़कना महिला पुरुष दोनों के लिए अच्छा नहीं होता है। तो दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और हाँ, साथ में घंटी का बटन भी दबाएं।